तो कल मैं human reproduction वाली चप्तर जब पढ़ा रहा था तो मैंने उसमें क्या बता है कि human में reproduction होने के लिए 5 इस्टेफ होते हैं, कौन-कौन से इस्टेफ हैं? आपके gametogenesis और दूसरा होता है insemination और तीसरा होता है partidization, चौता होता है gestation और पार्चों होता है parturition तो ये 5 इस्टेफ होकर तब जाके आपके humans में जनन is possible हो पाता है, तो हिंदी का पतलब क्या होता है? युगमंग जनन, युगमंग इस्थान आंत्रण होता है, फिर निसेचन होता है, फिर गर्भावती और फिर प्रसा होने के बाद में एक नए संतान की उतपत्ती देखने क को मिलती है, देखिए जो यहां पर लिकार fertilization, fertilization का मलब होता है निसेचन, और निसेचन के पहले की दो घटनाए होती है, इसको कहते है pre-fertilization event, यानि कि निसेचन पूर्व घटना, निसेचन पूर्व घटना में कौन सी दो चीज़िया आती है, युगमंग जनन वा युग होती है, और निसेचन की घटना के बाद में दो चीज़े हमको देखने को मिलती है, एक होती है, यानि कि गरभावदी और फिर होती है प्रशव, तो ये होते हैं आपके दोनों निसेचन पस्री घटनाए, यानि कि निसेचन के बाद की घटना है, तो निसेचन पूर्व वही निसेचन का मल्लाब होता है नर युगमग वा मादा युगमग के मिलने को क्या कहते है निसेचन कहते है और निसेचन पश्य घटनाओं में दो चीरिया आते है गर्भावदी वा प्रसव इससे कहते है पोस्ट पडिलाइशन इवेंट इतने आप समझे आप देखिए मैं आप समझे आप देखिए सबसे पहले लिखा है और सबसे पहले आप समझेंगे सक्राणब जनन हो रहा है तो कहां हो रहा होगा हमको पता है कि नर जनन अंग में हो रहा है नर का जो जनन अंग होता है, male reproductive system, वहाँ पर ही तो सुक्राणू का जनम होगा, चाहिसी बात है, तो इस पर में तो जनेसिस के अंतर हम क्या पढ़ते हैं, male reproductive system पढ़ते हैं, और सुक्राणू जनन का मतला क्या होता है, कि नर युगमक के निर्माड को सुक्राणू जनन कहते है इतना आपको याद रखना है, कि नर युगमक के निर्माड को क्या करते हैं, सुक्राणू जनन करते हैं, जो नर जनन तंत्र होता है, उसको दो भागों में बाटा जाता है, तो primary sex organ क्या होते हैं, देखे, male reproductive system को दो भागों में बाटा है, पहला है primary sex organ, यानि कि प्रात्मिक यानि कि प्रात्मिक लेंगिक अंग क्या होगा, नर ने, उसको कहते हैं, टेस्टीस, यानि कि व्रशण। दूसरा male reproductive system का दूसरा भाग होता है, एसेसरीज और secondary sex organ, यानि कि सहायक वादुत्यक लेंगिक अंग, तो सहायक वादुत्यक लेंगिक अंग जो होते हैं, इनको भ क्या होगा, टेस्टीस होगा, यानि कि व्रशण। दूसरा भाग क्या होगा, एसेसरीज और secondary sex organ, यानि कि सहायक वादुत्यक लेंगिक अंग, समझे कि नहीं, वाद सहायक वादुत्यक लेंगिक अंग को भी दो भागों में बाता गया है, पहला है एसेसरीज ड़क्ट, य जिसे कहते हैं, अधिवरशण, और चोती होगी है, वास डिपरेंस, जिसे कहते हैं, हम लोग, सुक्रवाहिनी, इसको, as it is, क्रामानुसार आपको याद करना है, जब मैं आपको इसका डाइग्राम बताऊंगा न, तो आपको ये सब सारी चीज़े क्रम से मिलेंगी, एक तर जिसे हम लोग हिंदी में कहते हैं, और दूसरा गलेंड क्या है, प्रोस्टेट गलेंड है, और तिरसा गलेंड कहुंसा है, आपका बल्बो, याद कि इसको क्या गयता है, हम लोग, काउपर गलेंड के नाम से भी जानते हैं, तो यहाँ पर टोटल यहाँ पर कितने गलेंड आगे हैं, आपके तीन गलेंड आगे हैं, और यह कितने भी गलेंड हैं, यह सारे के सारे कुछना कुछ क्या क्रेट करेंगे, सिक्रेट करें तो देखे, एसेनीटल ग्रंट , या निंगी सहायक लेंगी ग्रंथियां जो होती हैं 3ğu ये थी कहा है , यह टीनों सहायक लेंगी ग्रंथियांunning प्रोस्टेट सेमिनल्स विसिकल्पोव यथा अlём इन three काम बहुत important है , application in प्रोस्टेट कहा अपनले इस्तित होता है तो पहले ग्लैंड जो होता है या क्या कहता है milky appearance जानी कि दुधिया कलर इस्पम को दुधिया कलर कौन प्रवाइड करता है तो prostate कई बार इस्पम नहीं कहेगा सीमन यह कहा है आप इसके बाए मैं भी last मता हूंगा सीमन कहेगा सीमन को या फिर इस्पम सुक्राण को दुधिया रख प्रदान करने का काम कौन सा ग्लैंड करता है तो कौन सा करता है prostate ग्लैंड करता है जितनी चीज़े मैं बता रहा हूं हर एक चीज़ को आप लोग ध्यान करके चलिएगा समझें दूसरा पांट देखे कह रहा है कि सेमिनल विस्कल इसको कहते है सुक्राण से कितने होते हैं एक जोड़ी होते या दिकी दो होते हैं सुक्राण से कितने होते हैं दो होते हैं प्रोस्टेट कितना था एक था सुक्राण से कितने होते हैं दो होते हैं और या इसके कहा प्रदान करता है थाइन कि अब यहां से यह और कर सकते हैं कि जो आपका सीमन है वह किस नेचर का होता है अलकलाई नेचर का होता है समझे कि नहीं अब तीसरा है थीसरा ग्लाण कौन सा है बल्बो-यूरेथ्रल या फिर कहले जिए copper gland इसको हिंदी में भी कहते है copper ग्रंथियां तो copper ग्रंथियां क्या करती है lubrication प्रोइड करती है शुक्राणू को या फिर कहले जिए semen को semen को क्या प्रोइड करती है चिकनाहट प्रोइड करने का काम कौन करती है बल्बो, यूरेथरल या पर कॉपर की गरंदियां ये काम करती हैं ये तीनों ग्लाइट आप समझ गए? आप देखें यहाँ पर लिख रखा है मैंने सीमन सीमन का मलब क्या होता है? इस्पम और ज्रेटाल फ्लूड यानि कि ये सारी चीज़ें इन तीनों ग्लाइट से निकले हुई चीज़ें जब इस्पम मे रिखें यहाँ G Mm और याद करेगा जया चाल जया जा आपको जमें बताओंगा और फिर स्पम कहां तो आपको अच्छ से पढ़ लिया अर है जब आप एक तरब से जब आप पढ़ोगे ना तो आपको अच्छे से मैं लिख कर गरंटी देता हूं कि आप इसको कभी भूले गे रहें तो नर्जनन तंत्र जो है इसका डाइग्राम कैसे होगा वह आपको मैं नेक्स वीडियो में आऊँगा और इसके साथ में व्रसण के अंदर कौन कौन सी कोशिकां में पाइदाती है और उन कोशिकाओं से कि इस प्रकाल से आपके सुक्रानों का निर्माण होता है यह भी आपको नेक्स वीडियो में बता दूना